नमस्कार, NAGPUR_HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं NAGPUR की विविध हलचल पर।
एग्रोविजन फाउंडेशन द्वारा 24 से 27 दिसंबर के बीच मध्य भारत की सबसे बड़ी कृषि प्रदर्शनी एग्रोविजन का आयोजन किया जा रहा है। इसके आयोजन के पूर्व कृषि क्षेत्र के तमाम निर्माता, डीलर्स, डिस्ट्रीब्यूटर्स को केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने संबोधित किया। इस वर्ष एग्रोविजन प्रदर्शनी की मुख्य थीम समृद्ध खेती के लिए आधुनिक तकनीकी है। इस संबंध में कृषि क्षेत्र के उपयोग में लाई जा रही अनेक नई तकनीकें यहाँ देखने को मिलेगा। डीजल की बढ़ती कीमतें और उससे बढ़ता प्रदूषण चिंता का विषय है। इससे बचने के लिए बायो सीएनजी पर चलने वाला ट्रैक्टर वरदान साबित होगा। कुछ वर्ष पहले इथेनॉल पर चलने वाली ग्रीन बस भी एग्रोविजन में रखी गई थी। ईंधन के क्षेत्र में तकनीकी बदलाव आने पर बायो सीएनजी पर चलने वाले ट्रैक्टर का निर्माण हुआ। ये ट्रैक्टर एग्रोविजन का मुख्य आकर्षण होगा। डीजल से बायो सीएनजी की कीमत कम है तथा इससे बिल्कुल भी धुआं नहीं निकलता है, जिससे प्रदूषण में काफी हद तक कमी आती है। इस विषय में किसानों में जनजागृति होना अत्यंत आवश्यक है। इसकी शुरुआत एग्रोविजन प्रदर्शनी में होगी। साथ ही कीटनाशक का प्रयोग किसानों के लिए हमेशा से ही जोखिम भरा का काम रहा है। इस जोखिम को कम करने हेतु ड्रोन का उपयोग फायदेमंद साबित होगा। दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे के महाप्रबंधक आलोक कुमार ने दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे स्पोर्ट्स एसोसिएशन NAGPUR द्वारा मोतीबाग स्टेडियम में आयोजित अंतर्विभागीय फुटबॉल टूर्नामेंट का उद्घाटन किया। उद्घाटन मैच इलेक्ट्रिकल टीम और वर्कशॉप टीम के बीच खेला गया और स्कोर शून्य शून्य होते हुए मैच ड्रॉ हुआ। डीआरएम मनिंदर उप्पल दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे NAGPUR ने मोतीबाग ग्राउंड में महाप्रबंधक का स्वागत किया। इस अवसर पर ADRM Ashok Suryavanshi, ADRM Jagtap, senior sports officer Aditya Somkunwar, senior sports officer DS Dange आदि अधिकारी मौजूद थे। खेल सचिव भिड़े, सहायक खेल सचिव श्रीकांत रॉय, अमित एंथोनी और दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे के अन्य फुटबॉल खिलाड़ियों ने टूर्नामेंट की सफलता के लिए कड़ी मेहनत की। इसके पूर्व महाप्रबंधक आलोक कुमार ने पॉलीक्लिनिक मोतीबाग रेलवे हॉस्पिटल का जायजा लिया तथा आंखों की जांच हेतु स्थापित किए गए नए मशीन का उद्घाटन किया। महाप्रबंधक को इतवारी से गाड़ी नंबर शून्य आठ दो चार शून्य शिवनाथ एक्सप्रेस से बिलासपुर के लिए रवाना किया जाएगा। इस दौरान वे इतवारी से बिलासपुर खंड का विंडो ट्रेलिंग निरीक्षण करेंगे। हाल ही में मंडल रेल उपयोगकर्ता सलाहकार समिति की एक सौ सत्तावनवीं एवं वर्ष 2020-2021 की गठित समिति के तृतीय बैठक का आयोजन किया गया। इस बैठक में कुल 11 सदस्यों ने हिस्सा लिया। वरिष्ठ मंडल वाणिज्य प्रबंधक कृष्णात पाटिल ने मंडल रेल उपयोगकर्ता सलाहकार समिति की बैठक में उपस्थित सभी सदस्यों का स्वागत किया। मंडल रेल प्रबंधक रुचा खरे ने अपने संबोधन भाषण में कहा कि मंडल रेल उपयोगकर्ता सलाहकार समिति के सदस्यों द्वारा दिया बहुमूल्य सुझाव अमल में लाया जाएगा, जिससे यात्रियों और ग्राहकों को बेहतर सुविधाएं प्रदान करने में सहायता मिलेगी। इसके लिए खरे ने सदस्यों की सराहना की। NAGPUR मंडल की उपलब्धियों के बारे में विस्तार पूर्वक जानकारी दी गई। खरे ने कहा कि मध्य रेल का NAGPUR मंडल यातायात के दृष्टिकोण से भारतीय रेल का एक अत्यंत महत्वपूर्ण मंडल है।
Nagpur जंक्शन देश के बीचों बीच स्थित है और पूर्व को पश्चिम तथा उत्तर को दक्षिण से जोड़ता है। Nagpur मंडल न केवल यातायात बल्कि आय अर्जन में भी पूरे मध्य रेल में हमेशा से आगे रहा है। इस वित्तीय वर्ष 2021-2022 की शुरुआत में कोरोना महामारी की वजह से यात्री यातायात तथा माल यातायात काफी प्रभावित हुआ। कोरोना काल में लागू किए गए लॉकडाउन के दौरान Nagpur मंडल ने पार्सल तथा माल यातायात से जीवनावश्यक वस्तुएं, कृषि माल को अपने गंतव्य स्थान तक समय में पहुंचाया। विदर्भ इंडस्ट्रीज एसोसिएशन को वीआईए और सोलर विदर्भ उद्योग गौरव पुरस्कार 2021 के चौथे संस्करण की घोषणा करते हुए गर्व का अनुभव हो रहा है। विदर्भ क्षेत्र में उद्योगपतियों द्वारा किए गए कार्यों की सराहना करने के लिए चुनिंदा श्रेणियों के लिए एक वार्षिक पुरस्कार समारोह आयोजित किया जाता है। ये उन व्यक्तियों और संगठनों को मान्यता देने की एक पहल है जिन्होंने विदर्भ क्षेत्र के विकास में उत्कृष्ट योगदान दिया है। ये पुरस्कार इस क्षेत्र में विकास लाने और लोगों को रोजगार प्रदान करने हेतु उनके योगदान के लिए प्रदान किए जाएंगे। वीआईए और सोलर विदर्भ उद्योग गौरव पुरस्कार वितरण कार्यक्रम 2019 को उद्योग जगत से जुड़े लोगों का जबरदस्त प्रतिसाद मिला और नौ श्रेणियों में एक सौ छियानवे नामांकन प्राप्त हुए थे। इन नौ श्रेणियों के अलावा एक अतिरिक्त सम्मान भी प्रदान किया गया, जिसमें लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड का समावेश था। 2019 के पुरस्कार विजेताओं में Gem laboratories, diffusion engineers, Maharashtra carbon, premier lifestyle, Shri Balaji road marking machines, Shri Sai cement bricks product, L and M Trifood processing industries, star circlips and engineering, Durafloor concrete solutions, LLP और अंकुर सीड्स का समावेश था। कहार माझी रायकवाड़ महास्तंभ Nagpur संस्था द्वारा कहार भोई समाज का द्वितीय स्वजातीय सामूहिक विवाह समारोह हाल ही में ज्योतिनगर दुर्गा माता मंदिर में कोरोना प्रोटोकॉल का पालन करते हुए सफलतापूर्वक संपन्न हुआ। इस सामूहिक विवाह समारोह में कुल आठ जोड़े परिणय सूत्र में बंध गए। समारोह को सफल बनाने में संस्था की अध्यक्षा संगीता बाथो, उपाध्यक्ष रवि हीरालाल गौर, शशिकला गौर, सचिव शैलेश गौड़िया, विनोद चौबे, कोषाध्यक्ष शंकरलाल गौड़िया, अमर बाथो, सुभाष गौर, रवि लाला गौर, नितिन नायक, पवन गौर, हेमंत अहिरकर, अर्चना गौर, प्रीति गौर, विकास गौर, अनिल नायक, मुकेश धुरिया, जमुनादास गौर ने अथक प्रयास किया। समारोह में प्रमुख अतिथि महापौर दयाशंकर तिवारी, नंदकिशोर गौर, भोई सेना के संस्थापक अध्यक्ष अशोक गौर, एकलव्य सेना के प्रदेश अध्यक्ष संजय केवट, निषाद राज बहुउद्देशीय संस्था के अध्यक्ष नेताराम निषाद, नगर सेवक जुल्फिकार अहमद भुट्टो, समाजसेवी कमलेश नायक, जीतू बाथो, हाजी अब्दुल गनी खान, रमन पैगवार, गोपाल पट्टम, गीता जलगांवकर, वसीम खान, महेश श्रीवास, रोहित गौर, दीपक कापसे की रही।
विदर्भ के अमरावती जिले में रिद्धापुर में निर्माण हुई प्राचीन ग्रंथ संपदा को अखिल भारतीय मराठी साहित्य सम्मेलन में सम्मान मिला। सम्मेलन की ग्रंथ दिंडी में लीला चरित्र ग्रंथ पालकी में सम्मान पूर्वक रखा गया। मराठी के लगभग 8000 ग्रंथ की नींव रिद्धापुर में रखी गई है। इसी कारण अमरावती जिले का महत्व मराठी साहित्य के क्षेत्र में काफी ज्यादा है। चौरानबेवा अखिल भारतीय मराठी साहित्य सम्मेलन 3 से 5 दिसंबर को संपन्न हुआ। सम्मेलन की शुरुआत ग्रंथ दिंडी से हुई। ग्रंथ पालकी में मराठी का आद्य ग्रंथ लीला चरित्र, श्री भागवत गीता, ज्ञानेश्वरी, तुकाराम गाथा, भारतीय संविधान ये ग्रंथ रखे गए थे। विश्व प्रसिद्ध विशेषज्ञ डॉक्टर जयंत नार्लीकर की अध्यक्षता में और सांसद शरद पवार की उपस्थिति में सम्मेलन का समारोह हुआ। कुसुमाग्रज प्रतिष्ठान में उत्साहपूर्ण माहौल में सम्मेलन की शुरुआत गणमान्य व्यक्तियों द्वारा ग्रंथ दिंडी की पूजा के साथ हुई। इस अवसर पर अखिल भारतीय साहित्य महामंडल के अध्यक्ष प्राचार्य कौतिकराव ठाले पाटिल, राकांपा नेता छगन भुजबल, पूर्व राज्यपाल श्रीनिवास पाटिल, नरहरि झिरवाल, कृषि मंत्री दादाजी भूसे, सूरज मांढरे, सतीश कुलकर्णी, दीपक पांडे, हेमंत टकले, हरिहर पांडे सहित कई अन्य गणमान्य व्यक्ति और स्थानीय नागरिक उपस्थित थे। G H Raisoni institute of engineering and technology, mechanical engineering विभाग और central institute of plastic engineering and technology के बीच हाल ही में समझौता हुआ। दोनों प्रतिष्ठानों के प्रतिनिधियों द्वारा इस समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया गया। डॉक्टर विवेक कपूर, संचालक G H R I E T और अवनीत कुमार जोशी हस्ताक्षरकर्ता थे। इस समझौता ज्ञापन द्वारा संस्थान से नवोदित स्नातकों को प्रशिक्षण देने के क्षेत्र में दोनों पक्षों के बीच आपसी सहयोग की पहल को रेखांकित किया गया। ये उद्योग के तकनीकी विकास, नवीनता और उद्योग प्रतिस्पर्धात्मकता में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। दोनों समूह के बीच घनिष्ठ सहयोग से छात्र समुदाय को अपने कौशल और ज्ञान को बढ़ाने में बड़ा लाभ होगा। दोनों पक्षों ने प्लास्टिक प्रसंस्करण, परीक्षण और गुणवत्ता आश्वासन, design, computer aided design, tooling और मोल्ड निर्माण के क्षेत्र में संयुक्त परियोजना विकास गतिविधियों को अंजाम देने पर सहमति व्यक्त की है। इस अवसर पर doctor Anchal Sahare, registrar, dean doctor Arvind Mahalle, Tejpal Parshivanikar, doctor Rajesh Kumar Madarkar, Pratik Dhage तथा नीलेश कनौजिया उपस्थित थे। जरीपटका स्थित श्री कलगीधर सत्संग मंडल द्वारा 346वें श्री गुरु तेग बहादुर शहीदी दिवस के अवसर पर गुरबाणी कीर्तन प्रवचनकार एडवोकेट माधवदास ममतानी ने श्रद्धालुओं को बताया कि सिखों के नौवें गुरु श्री गुरु तेग बहादुर जी ने औरंगजेब की जबरन धर्म परिवर्तन करने की नीति का विरोध किया। कश्मीरी ब्राह्मण इस समस्या को लेकर गुरुजी के पास श्री अनंतपुर साहिब आए। तब गुरु तेग बहादुर जी ने कहा था कि इस समस्या के समाधान के लिए किसी महान पुरुष को बलिदान देना पड़ेगा। वहां उपस्थित गुरुजी के पुत्र बालक गोविंद राय ने कहा कि पिताश्री, इस संसार में आपसे बड़ा महापुरुष और कौन हो सकता है। तभी गुरुजी ने कश्मीरी ब्राह्मणों से कहा कि औरंगजेब से कहें, गुरु तेग बहादुर यदि इस्लाम कबूल करते हैं तो हम सभी ब्राह्मण तिलक और जनेऊ उतार कर मुस्लिम बन जाएंगे। औरंगजेब ने गुरु तेग बहादुर को धर्म परिवर्तन के लिए दिल्ली के कैद खाने में रखा।
गुरुजी ने हिंदू धर्म की रक्षा के लिए दिल्ली स्थित चांदनी चौक में अपने शीश का बलिदान दिया, परंतु अपना धर्म परिवर्तन नहीं होने दिया। हिंदू धर्म की पूजा प्रक्रिया को कायम रखा। इस प्रकार श्री गुरु तेग बहादुर जी ने बलिदान देकर हिंदू धर्म के तिलक व जनेऊ की रक्षा की। मंडल रेलवे अस्पताल NAGPUR में ऑक्सीजन प्लांट स्थापित किया गया। इस ऑक्सीजन प्लांट की क्षमता 500 लीटर प्रति मिनट है। ऑक्सीजन प्लांट को तकरीबन 50 लाख रुपए की लागत से चालू किया गया है। मंडल रेल प्रबंधक रुचा खरे ने मंडल रेलवे अस्पताल में ऑक्सीजन प्लांट का उद्घाटन किया। इस अवसर पर अपर मंडल रेल प्रबंधक पीएस खैरकर, जय सिंह, अपर मंडल रेल प्रबंधक चंपक विश्वास, मुख्य चिकित्सा अधीक्षक डॉक्टर संध्या हेडाऊ, अतिरिक्त मुख्य चिकित्सा अधीक्षक डॉक्टर शुभांगी साखरे, वरिष्ठ डीएमओ व अन्य चिकित्सक एवं शाखा अधिकारी उपस्थित थे। विश्व मतिमंद दिवस के अवसर पर नवोदय बिजनेस एसोसिएशन के संस्थापक अध्यक्ष मनोहर लाल आहूजा व सभी सदस्यों ने कोहिनूर मतिमंद स्कूल लालगंज में मतिमंद बच्चों के साथ बातचीत कर उनका मनोरंजन करने का प्रयास किया। इन बच्चों के माता-पिता से भी मुलाकात की और सबसे कठिन कार्य करने वाले इस शाला के तमाम शिक्षक व ट्रेनर का अभिवादन किया। इसी तरह बच्चों का प्रशिक्षण हो ऐसी आशा व्यक्त की। नवोदय बिजनेस एसोसिएशन के सामर्थ्य के अनुसार हर संभव मदद उपलब्ध कराने का आश्वासन दिया गया। स्कूल की ओर से एसोसिएशन के पदाधिकारियों का सत्कार पुष्पगुच्छ देकर किया गया, जिसके लिए अध्यक्ष मनोहर लाल आहूजा ने उन सभी का आभार माना। नवोदय बिजनेस एसोसिएशन की ओर से बच्चों को cricket kit, badminton set, football, ludo set, शतरंज सेट व नए कपड़े, फल आदि भेंट वस्तुएं दी गई, जिसे देखकर बच्चे और पालक बहुत खुश हुए। कार्यक्रम में अध्यक्ष मनोहर लाल आहूजा, अनिल जैन, रमेश साहू, राहुल जैन, पवन जैन, आबिदीन चिमथानावाला, गोपाल मुल्तानी, नानक धनवानी, सागर जरेल, केशरवानी, अनिल भोयर, नलिनी विजयकर, कांचन शेंडे, अतुल ठाकरे, नंदा काकड़े, मीरा भूतमारे, विजय काले, लता भोमले आदि उपस्थित थे। आईसीएआई NAGPUR शाखा द्वारा आईसीएआई की अकोला, अमरावती और सातारा शाखाओं के सहयोग से सीए के छात्रों के लिए ट्रांसफॉर्म टू आउटलाइव नामक एक वर्चुअल संगोष्ठी का आयोजन किया गया। संगोष्ठी का आयोजन उन छात्रों के लिए किया गया जिन्होंने अपनी सीए इंटरमीडिएट परीक्षा उत्तीर्ण की है, जो आर्टिकलशिप में शामिल होंगे। आईसीएआई की NAGPUR शाखा के अध्यक्ष सीए साकेत बागड़िया ने छात्रों को अपने संबोधन में कहा कि आर्टिकलशिप के तीन साल की अवधि में सभी प्रकार के काम का अनुभव नहीं मिल सकता है। केवल एक चीज मायने रखती है, आप जो काम करते हैं और जिस फर्म से आप जुड़ते हैं उसके प्रति आपकी प्रतिबद्धता का कितना स्तर है। इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता कि आर्टिकलशिप किस शहर में की जा रही है। सही कार्य क्षमता के साथ व्यक्ति उच्च पदों पर पहुंच सकता है। हर फर्म के पास पर्याप्त काम है, अतः अपनी पसंद के क्षेत्रों को व्यक्त करने का प्रयास करें। फिर केवल आपकी प्रतिबद्धता, दृष्टिकोण, दिमाग और विचारों का स्तर ही मायने रखता है। हमेशा कुछ अतिरिक्त आउटपुट देने की कोशिश करें, क्योंकि जो अतिरिक्त काम करता है वही व्यक्ति ज्यादा ध्यान देने योग्य होता है।
विधान परिषद के स्थानीय निकाय निर्वाचन क्षेत्र NAGPUR सीट पर भाजपा और कांग्रेस के चल रहे चुनावी दांव पेच में एक नया मोड़ आ चुका है। भाजपा छोड़ कांग्रेस में आए तथा कांग्रेस की ओर से विधान परिषद चुनाव के लिए प्रत्याशी घोषित किए गए डॉक्टर रविंद्र भोयर ने मतदान के एक दिन पूर्व ये चुनाव लड़ने में असमर्थता व्यक्त की। कांग्रेस प्रत्याशी द्वारा अहम वक्त पर इस प्रकार का निर्णय लिए जाने से कांग्रेस को करारा झटका पहुंचा है। कल तक इस चुनाव में भाजपा को चुनौती देने वाली कांग्रेस ने अब अपने बचाव के लिए निर्दलीय उम्मीदवार मंगेश सुधाकर देशमुख को अपना समर्थन घोषित किया है। आज मतदान हो रहा है। अचानक आए इस राजनीतिक मोड़ के बाद लोगों की उत्सुक निगाहें 14 दिसंबर को आने वाले नतीजों पर टिकी हुई है। कांग्रेस प्रत्याशी डॉक्टर रविंद्र भोयर द्वारा चुनाव लड़ने में असमर्थता व्यक्त किए जाने के संबंध में गुरुवार को महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी के उपाध्यक्ष मोहन जोशी ने एक पत्र NAGPUR शहर कांग्रेस कमेटी अध्यक्ष विधायक विकास ठाकरे तथा NAGPUR ग्रामीण कांग्रेस कमेटी अध्यक्ष राजेंद्र मुलक को भेजा था। राजनीतिक विशेषज्ञों का मानना है कि इससे भाजपा उम्मीदवार बावनकुले का रास्ता साफ हो गया है। महाराष्ट्र विधान परिषद की NAGPUR स्थानीय निकाय सीट पर चुनाव के लिए आज मतदान हो रहा है। इस चुनाव में कुल पाँच सौ उनसठ मतदाता है और तीन उम्मीदवार मैदान में उतरे हैं। जिला निर्वाचन अधिकारी एवं कलेक्टर आर विमला ने गुरुवार को चुनावी व्यवस्था का जायजा लिया। उन्होंने शाम को संवाददाता सम्मेलन में स्पष्ट किया कि प्रशासन चुनाव प्रक्रिया के लिए पूरी तरह से तैयार है। इस चुनाव में कुल मतदाताओं की संख्या पाँच सौ उनसठ है। इसमें मनपा क्षेत्राधिकार के अंतर्गत 155, जिला परिषद क्षेत्राधिकार के अंतर्गत 70 तथा नगर परिषद और नगर पंचायत क्षेत्राधिकार के अंतर्गत 334 मतदाता हैं। NAGPUR शहर के 15 और ग्रामीण इलाकों में 12 मतदान केंद्रों पर मतदान हो रहा है। मतदाता को केवल दो पहचान पत्र, भारतीय चुनाव आयोग द्वारा जारी किए मतदाता फोटो पहचान पत्र या स्थानीय निकाय द्वारा जारी किए आईडी कार्ड लाना आवश्यक है। इसके अलावा कोई अन्य दस्तावेज प्रमाण पहचान पत्र के रूप में स्वीकार नहीं किया जाएगा। मतदान के समय मतपत्र पर वरीयता क्रम दर्ज कराना अनिवार्य है। मतदाता को अपनी पसंद की संख्या को एक दो तीन के क्रम में इंगित करना होगा। वरीयता क्रमांक शब्दों में दर्ज नहीं किया जा सकता है। अस्तित्व फाउंडेशन द्वारा स्थापित ज्ञान प्रकाश ग्रंथालय एवं वाचनालय की वर्षगांठ एवं देश को लोकतंत्र की सौगात देने वाले संविधान के शिल्पकार महामानव डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर के महापरिनिर्वाण दिवस के अवसर पर कुंदनलाल गुप्ता नगर स्थित मनपा हिंदी प्राथमिक शाला में स्कूल प्रशासन के सहयोग से अभिवादन कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में संस्था के पदाधिकारियों द्वारा डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर की तस्वीर पर माल्यार्पण कर उनका अभिवादन किया गया। तत्पश्चात संस्था के अध्यक्ष प्रकाश हेडाऊ एवं स्कूल इंचार्ज सुक्षा सूर्यवंशी एवं अन्य मान्यवरों द्वारा बच्चों को शिक्षा का महत्व समझाकर शिक्षा क्षेत्र में आगे बढ़ने के लिए प्रेरित किया गया। इस दौरान अस्तित्व फाउंडेशन की ओर से शिक्षण सामग्री का वितरण भी किया गया। इस अवसर पर अस्तित्व फाउंडेशन की महिला मंडल अध्यक्षा मंजू हेडाऊ, कार्यकर्ता संजय हेडाऊ, गणेश धकाते, गणेश हेडाऊ, दर्शना पराते, संगीता हेडाऊ और स्कूल की ओर से माला हिंगे, कुंदा पांटावणे, सुषमा भैसारे आदि मान्यवर उपस्थित थे। कार्यक्रम को सफल बनाने हेतु स्कूल प्रशासन का भरपूर सहयोग प्राप्त हुआ, जिसके लिए संस्था पदाधिकारियों ने स्कूल प्रशासन का आभार माना।
ग्रीन एंड क्लीन फाउंडेशन द्वारा एनसीसी नेवल यूनिट सदर परिसर में कार्यशाला का आयोजन किया गया। इस दौरान परिसर की सफ़ाई कर उसे रंग रोगन किया गया। साथ ही इस परिसर में पौधे लगाकर देखभाल की ज़िम्मेदारी नेवी यूनिट के प्रशिक्षक को दी गई। परिसर के दीवारों में रंग लगाकर नया स्वरूप दिया गया। सुविचार लिखकर वृक्षारोपण व स्वच्छता का संदेश दिया गया। इस कार्यक्रम में एनसीसी नेवल यूनिट के विद्यार्थियों ने भी बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। साथ ही स्वच्छता के बारे में कार्यशाला का संबोधन संस्था अध्यक्ष के संदीप मानकर ने किया। ग्रीन एंड क्लीन फाउंडेशन की ओर से मेधावी विद्यार्थियों को सर्टिफिकेट भी दिए गए। इस अभियान में एनसीसी नेवी यूनिट के लेफ्टिनेंट कमांडिंग अफसर वरुण पिंपलापुरे, प्रोफेसर राहुल नागटे, प्रदीप सिंह, प्रोफेसर हिरकुले तथा अन्य अधिकारी गण उपस्थित थे। ग्रीन एंड क्लीन फाउंडेशन के फाउंडर संदीप मानकर, दिनेश करमचंदानी, साहिल मेश्राम, कुमार जैन, राहुल गवई, अनुराग बिसेन, अभिषेक धरनेधर, अनिकेत तकरखेड़े, भरत शाहू, गोपाल पेटकर, कौशिक, सुरेश गंदेवर, विक्रम रेड्डी, अमन कनौजिया, सचिन उइके, लक्ष्मीकांत पडोले, रुपेश भोयर, इंगोले, राहुल ठाकुर, नीरज कनौजिया, रबजोत सिंह भसीन, जयेश बेडेकर, ज्योत्सना कुरेकर, साहिल मेश्राम, विलास गायकवाड़, उमेश हेडाऊ इस अभियान में शामिल हुए। NAGPUR का सामाजिक संगठन king cobra organisation youth force की ओर से संस्थापक अध्यक्ष अरविंद कुमार रतूड़ी के नेतृत्व में एक प्रतिनिधि मंडल ने प्रतिबंधित नायलॉन मांझे की बिक्री, खरीदी और इस्तेमाल पर सख्त कार्रवाई करते हुए इस पर पूरी तरह से रोक लगाने की मांग की है। जो व्यापारी दुकानदार उच्च न्यायालय द्वारा प्रतिबंधित नायलॉन मांझे को बेच रहे हैं, वह भी बेगुनाह इंसानों, पक्षियों, प्राणियों की ज़िंदगी से खिलवाड़ कर रहा है और जान और माल का नुकसान कर रहे हैं। उनके लाइसेंस तुरंत रद्द करते हुए उन पर अदालत की अवहेलना का केस दर्ज होना चाहिए। जो पालक अपने छोटे छोटे बच्चों को ये मांझा खरीद कर देते हैं, उन पर सख्त कार्रवाई करते हुए सदोष मनुष्यवध का केस दर्ज किया जाना चाहिए। इससे हर साल कई निर्दोष मनुष्य तथा प्राणी अपनी जान से हाथ धो बैठते हैं। व्यापारी अलग अलग तरीके से सरकार प्रशासन की आँखों में धूल झोंक कर इस मौत रूपी फंदे को बेच रहे हैं और प्रशासन कुंभकर्ण की नींद सो रही है। जानो माल का नुकसान होने के बाद भी हर साल सिर्फ़ कार्रवाई के नाम पर खानापूर्ति हो रही है। कुछ व्यापारियों को नेताओं का समर्थन भी प्राप्त है, जिससे हालत बिगड़ गए हैं। स्थानीय अरविंद इंडो पब्लिक स्कूल ने जनरल बिपिन रावत के निधन पर शोक व्यक्त करते हुए शोक सभा का आयोजन किया। स्कूली विद्यार्थियों ने प्राचार्य राजेंद्र मिश्र के मार्गदर्शन में जनरल बिपिन रावत को श्रद्धांजलि दी। तमिलनाडु के कन्नूर में हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ, जिसमें जनरल बिपिन रावत सहित तेरह लोगों की दुखद मौत हो गई। तीनों सेनाओं के एक साथ ऑपरेशन और समन्वय से लेकर स्वदेशी हथियारों की खरीद तक कई बड़े प्रोजेक्ट पर वे कार्य कर रहे थे। उनके रिटायरमेंट के बाद पत्नी मधुलिका संग गाँव में सुकून भरी ज़िंदगी बिताने का सपना पूरा नहीं हो पाया। उनकी पत्नी की भी उनके साथ मौत हो गई। स्कूली विद्यार्थियों ने मौन रखते हुए ईश्वर से मृतक व्यक्तियों की आत्मा की शांति के लिए प्रार्थना की। स्कूली विद्यार्थियों ने भी अपने अपने संवेदना पत्र पढ़े और शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित की।
डॉक्टर बालकृष्ण महाजन NAGPUR ने डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर के महापरिनिर्वाण दिवस पर आयोजित रक्तदान शिविर में 110वीं बार रक्तदान करके एक नया कीर्तिमान स्थापित किया है। ये रक्तदान शिविर नेशनल रेलवे मजदूर संघ अजनी एवं जीएसके ब्लड बैंक NAGPUR के संयुक्त तत्वावधान में आयोजित किया गया। इस अवसर पर अपर मंडल रेल प्रबंधक NAGPUR द्वारा डॉक्टर बालकृष्ण महाजन NAGPUR को पौधा देकर सम्मानित किया गया। इस अवसर पर वरिष्ठ मंडल वाणिज्य प्रबंधक, वरिष्ठ मंडल परिचालन प्रबंधक, वरिष्ठ मंडल यांत्रिक इंजीनियर, वरिष्ठ मंडल बिजली इंजीनियर टीआरएस अजनी, मुख्य चिकित्सा अधीक्षक NAGPUR तथा GSK blood bank doctor Khandelwal, साथ ही राष्ट्रीय रेलवे मजदूर संघ के हबीब खान, एस के झा, नरेंद्र धानफुले साखरे ने डॉक्टर बालकृष्ण महाजन को बधाई दी। आज 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण NAGPUR महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के 5 बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। ये जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी है। इसी तरह 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college, doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांचपावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है। मनपा प्रशासन ने पेड़ों पर कील ठोक कर उन पर विज्ञापन लगाने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई प्रारंभ कर दी है। मनपा आयुक्त ने पेड़ में कील लगाकर विज्ञापन पोस्टर लगाने वाले से अगले 3 दिनों में सभी विज्ञापनों को हटाने की अपील की है। 3 दिन के बाद जिन विज्ञापनदाताओं के विज्ञापन पेड़ों पर दिखाई देंगे उनके खिलाफ NAGPUR महानगर पालिका द्वारा Maharashtra prevention of defacement act 1995 के तहत संबंधित पुलिस स्टेशन में मामला दर्ज किया जाएगा। NAGPUR महानगर पालिका ने NAGPUR शहर में बड़ी संख्या में पेड़ लगाए हैं। चूँकि पेड़ मुख्य रूप से सड़क के किनारे लगाए जाते हैं, विज्ञापनदाता इन्हीं पेड़ों पर अक्सर कील ठोक कर विज्ञापन लगा देते हैं। पेड़ों को बहुत नुकसान पहुंचाते हैं। इसके चलते शहर की सुंदरता भी धूमिल होती रही है। इसलिए मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी ने विज्ञापनदाताओं से अपील की है कि वे शहर के सौंदर्यीकरण और पर्यावरण संरक्षण के दृष्टिकोण से अपनी जिम्मेदारी समझते हुए 3 दिन के भीतर अपने तमाम विज्ञापन हटा दें। इसके बाद पेड़ों पर लगे विज्ञापनों के मामले सामने आने पर संबंधित विज्ञापनदाताओं के खिलाफ नजदीकी थाने में मामला दर्ज किया जाएगा, मनपा आयुक्त ने आदेश जारी करते हुए कहा।
तो NAGPUR_HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews। नमस्कार।